प्यारे दोस्तों जब शाजाँपुर में अभी जो बाड आई थी काफी जादा पानी भर गया था तो मैंने सारे वीडियो आप तक पहुचाएते चाहें फिर वो लोधी पुर हो खनौद हो गर्रा हो लेकिन आज हम फिर आपको बता रहे हैं कि पानी बढ़ गया है और एक ब यह वाहा है और पीछे पानी फिर से लब अलब पर गया है मतला अब इतना नहीं है लेकिन काफी जादा भख़गया है तो चलिए आपको बिखाते हैं कि पानी इतना भर गया है तो अगर हम बात करें इस बाड के पानी की तो यह रस्ता जु जा रहा है यह इदरी से यह पानी की क्या कंडिशन है रोड को देख कर चलना होगा लोग स्वीट से आते हैं और आपको आये दिखाते हैं देखिए यहां पर यह रास्ता चला गया सीधा गर्रा का यहां पर पूल पड़ेगा आगे जाके और यह ककरा नुश सिटी से जो ब्रीज बनाए यही पर से निकल पर कल पानी नहीं था बिलकुल भी यह वहां तक पानी चला गया है और अगर हम बात करें तो पानी की स्पीड काफी जादा मनलब तेज चल लगी है ऐसी बात नहीं है काफी जादा पानी हो गया है क्योंकि बहुत छोटी से नदी हो गय थी जब पानी खत्म हो गया था पान जी हाँ डाम अब वहां तक पानी पहुझ गया है लोग यहां पर मचली का शिकार बगारा करते थे बैठके यहां पर उनको फुले सी दिक्कत होगी कि यहां पर पानी नहीं था तो आराम से शिकार हो जाता था लेकिन अब जो है यहां पर पानी काफी तेज धार आपको दिख के आपको दिखाते हैं कि वहां वहाँ पक्या जटWhat are there 5 ओल पर देखाते हैं और आपको दिखाते ह consideration इस तरीके से उभलन प Learn it 7 और 49 फरौन भानषा ना रएचारी लिफ लेशान बागा है पहर दोर तक आपको पानी थामे पर दिखेगा मैं के दिखात Avenue जिर्च वाटली में तो भीन के रहे वहते हैं वाटली सब्सक्राइब आतए है और फानी ज़गा है यहां भीना इंस पानी थीए के प्रक्षच की बहुत अब क्लोग आए है उपिछाया पानी तक यहां आप पानी तो ने तो भीने आपकर पानी देखाने की कोशिश है क्योंकि मैंने सारे वीडियोज आपको दिखाए थे इसलिए मेरा फर्ज बनता है आपको ये भी दिखाऊँ फिलाल देखते रही है यूनिक आर्टिस्ट रजी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको शेयर से लेकर हर जहाँ की खबर मिलती रहे देखते रहे हैं यूनिक आर्टिस्ट रजी